आप सुबी का मेरी YouTube चैनल में आने के लिए बहुत बहुत दन्यवार हँच भाषमान धी कि थूब आपको बहुत सारी जानकरी मिलती है और हर प्रकाल की हमारे चैनल पर आपको जानकरी मिल सकती है बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कर दीजिए तो मैं दिपांची दुसेजा आज आपको प्रदूशन के बारे में बहुत कोई बताने जा रहे हूं प्रदूशन को हम इंगलिश में पॉल्यूशन की नाम से जानते हैं तो कि हमारी दुनिया में बहुत जादा फैल रहा है और उसको रोकने का कोई भी सल्यूशन नहीं मिल रहा है ना कि लोग मान रहे हैं इसको रोकने के तुरूँ तो आईए मैं आपको ऐसी कोई बताऊंगी जिनसे आप पॉल्यूशन से दूर भी रहेंगे और उसको रोकने में सफल भी ये वीडियो से बच्चों के लिए नहीं ये स्कूल स्टूरेंट्स के लिए नहीं एक आम आदमी एक आम परसन के लिए भी बहुत ज़्यादा जरूरी है बिकोज आजकल ये पॉल्यूशन इतना ज़्यादा फैल रहा है कि इसको रोकना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो रहा है अगर हम इसको रोकने जा रहे है तो हमारी साइंटिस्ट को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है काईए हम जानते हैं कि इसको कैसे यूज कर सकते हैं हम पॉल्यूशन को कैसे कम कर सकते हैं और इसको किस प्रकार से यूज़ करना चाहिए जिससे हमारी बॉड़ी या हमारी हेल्थ पर कोई भी एफेक्ट ना हो काईए हम बिना डाइम वेस्ट करें वीडियो को शुरू करते है पॉल्यूशन जिसको हम हिंदी में प्रदूशन के नाम से जानते हैं उसको रोकना बहुत ही जादा मुश्किल हो गया है तो मैं आज आपको कुछ ऐसी बाते बताऊंगे जो स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत जादा ज़रूरी है उनको पढ़ने में भी बहुत आसानी होगी मेरे वीडियो से और एक आम आदमी को जानने में भी बहुत ही जादा आसानी होगी तो आईए हम सबसे पहले जानते हैं पॉल्यूशन होता क्या है यह एक कंटाइमिनेशन ओफ स्वाइल वाटर और इत्मोस वाइर बाइद दिस्टार्ज ऑफ हाम्फुल सब्टैंस अंडिसेबर्ली चार्ज इन दे एयर वाटर एंड लैंड इस कॉल्ड पॉल्यूशन तो मैं अब आपको इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके बतारी हूँ दूशित, मिटी, पानी और हवा जो कि हमारे शुद्ध हवा, पानी और मिटी में मिल जाती है उसे हम पॉल्यूशन के नाम से जानते है जो सब्टेंज, जो भी चीज, एक पॉल्यूशन के थुरू हमारी चीजों में मिलती है उसे हम पॉल्यूटेंज कहते है और इसका में को होता है यूमन की एक्टिविटीज पर असर करता है क्योंकि पॉल्यूशन के अंदर से बहुत ही गंदी सी स्मेल भी आती है, धुआ आता है जो कि हमारी बॉड़ी के लिए बहुत ही जादा हामफुल रहता है तो हमें पॉल्यूशन से बचना चाहिए भारत में प्रवर्ण प्रदूशन के प्रकार और उनको रोखने के उपाय Types of Pollution in India Types of Pollution Air Pollution, Water Pollution, Soil Pollution, Noise Pollution तो इतने चार प्रकार के हमारे वैसे तो और भी प्रकार होते हैं पर Main Chars के नाम से जाना जाता है मेन हमारे ये चार पॉलुशन होते हैं जिसको हमारे अच्छे पॉलुशन को गंदा किया जाता है और जो कि दूशित हो जाते हैं बिना उनको साफ करें उनको उसी पानी में डाला जाता है जो कि एक बहुत ही ज़्यादा शुद्ध होता है और उससे फिर हमारी बॉडी को नुकसान पहुचता है तो आईए मैं आपको विस्तार से समझाती हूँ इन चारो पॉलुशन्स को Chemical are released into the air through harmful gases burning of fuels and other byproduct of modern human life इसका मतलब है कि जो गंदे chemical released होते हैं हवा में gases released होती है, fuels released होते हैं जो कि हमारी बॉडी को harmful करते हैं जो कि एक product में से निकलते हैं Polluted air can impede, breathe and cause many serious diseases in human and animal ये एक ऐसी pollution है जो कि हमारी बॉडी में बहुत जादा बिमारिया पैदा कर सकती है जो कि हमारे लिए बहुत जादा harmful हो सकती है और हमें सास लेने में भी इससे बहुत जादा problem होती है breathing करने में बहुत जादा difficulty होती है Toxins from human and industry waste are introduced into our water supplies इसका मतलब ये है कि जो बहुत गंदी industries से मतलब factories से जो भी गंदी, pollution, धुआ, कच्रा निकलता है वो हमारे पीने के या नहाने के पानी में डाल दिया जाता है जैक से कि गंगा नदी आजकल गंगा नदी ऐसी हो गई है कि उस पर ही लोग कपड़े दोते हैं गंदा dust डाल देते हैं और बहुत ही जादा गंदी कर रखिये उस river को तो वो हमारे लिए ही harmful है तो इस तरीके से वो water pollution कहलाता है कि हम सारा गंदी की उसको हमें ऐसा नहीं करना चाहिए हमें पहले water उस water गंदे water को साफ करके यह फिर अच्छे water के साथ मिलाना चाहिए ताकि हमारी बॉडी को कोई भी नुकसार ना हो water can be a medium for many pathogens it can cause disease when consumed by human and animal एक गंदे पानी में बहुत ही जादा ऐसे bacteria और ऐसे fungals होते हैं जो कि हमारी बॉडी को बहुत ही जादा disease से infect कर सकते हैं और जो कि हम पीते हैं उससे consumed हो सकता है human and animal bodies ऐसा नहीं कि सिर्फ human को problem होती है इस गंदे पानी को पीने में क्योंकि पानी animals भी पीते हैं तो उनको भी बिमारी होती हैं और हमारी जो कि हमारी species हमारी दुनिया को खतम करते हैं हमारे जो भी पुराने जानवर थे वो pollution के कारण बहुत ही जादा दूर चले गए हैं क्योंकि पेड़ पौदे लोग उगाते नहीं हैं तो उससे उसको pollution मतलब carbon dioxide फैलता ही जा रहा है तो carbon dioxide लेते हैं और oxygen छोडते हैं तो carbon dioxide लेने के लिए कोई भी नहीं है तो इसके पेड़ होगा है pollution नहीं फैला है Land pollution and soil pollution waste material produced by human are left to actually minute on the earth's surface many chemicals such as pastis and fertilizer are absorbed into soil ऐसे बहुत ज्यादा waste material होते हैं जो कि human बनाते हैं और उन्हें हम fertilizer के लिए use करते हैं खेतों में जो कि खेत में कोई भी फसल उपती है तो उसमें fertilizer बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है और fertilizer soil को को करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है तो उससे हमारे body तक वो गंदगी पहुचती है और हमें बहुत ही ज़्यादा बिमारियां हो सकता injection of waste can injure और poison animal chemical can also enter the soil and be absorbed by plant और leach into the water supply एक waste material जो कि हमारी body को poison के थूरू treat कर सकता है और animals को भी treat कर सकता है chemicals जब हमारी body में enter करते हैं drug soil और जो भी फसल होगाई जाती है observe करते हैं तो उससे हमें leach into the water supply में भी problem हो सकती है noise pollution human produce access amount of loud noise include industries and vehicle source इसका मतलब है कि यह एक human है जो कि बहुत जादा noise फैलाता है factories में से बहुत गंदी गंदी noise आती है आजकल गाडियों में से भी बहुत गंदी गंदी आवाज आती है bullets देख लो अदलग अलग तरीके की गाडियां और फटाके जलाते हैं हम crackers यूज करते हैं दिवानी पे और आजकल तो sound music आ गया है जो कि Bluetooth speaker आ गया है जो कि बहुत जादा noise फैलाते हैं जिससे कि हमारे mind को बहुत जादा problem रहती है तो please थोड़ा loud music यूज करना बंद करें थोड़ा low music यूज करना शूरू करें Access noise in the environment can interfere with the animal communication it can also harm animal that really on sound for navigation or hunting यह only human beings के लिए harmful नहीं है यह एक animal के लिए भी बहुत जादा harmful है तो please इसे noise थोड़ा कम फैला है noise चाहे वीकल में हो चाहे इंडस्ट्रीज में हो चाहे अपने घर में कोई भी Bluetooth connection चलाना थोड़ा low चला है तो आपको मेरी वीडियो से बहुत जादा जानकारी मिली है ऐसे नहीं कि अभी pollution के बारे में मैं बताना बंद कर दूंगी यह अभी बहुत ही जादा long चलेगा तो आप हमारे वीडियो को आगे तक देखते रहें ताकि आपको और भी pollution के बारे में पता चल सके ताकि students को भी बहुत अच्छे से मेरी study समझ में आ सके क्योंकि वीडियो बहुत ही जादा long हो चुकी है तो it will be next day मैं आपको बहुत जादा जानकारी दोंगी पॉल्यूशिन के बारे में तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देजी और बैल आइकन पर क्लिक कर देजी ताकि मैं आगे कोई भी पॉल्यूशिन ये कोई भी वीडियो डालू तो सबसे पहले आपके पास आए और पॉल्यूशिन फेलाना बंद करें जितना हो सके प्रिया वरन को सुद्ध करने की कोशिश करें